पहले शपथ ग्रहण में न्योता और फिर बकरीद की बधाई। जी हां, मोदी सरकार 3.0 के गठन के साथ ही भारत और मालदीव के बेपटरी हुए रिश्तों को एक बार फिर से पटरी पर लाने की कवायद शुरू हो गई है। कैसे, ये मैं आपको इस वीडियो के जरिए बताऊंगी, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखिएगा। और News18 India के हमारे यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। जब से मालदीव में मुइज्जू की सरकार आई है तब से भारत और मालदीव के रिश्तों में खटास आ चुकी है। पाकिस्तान की तरह ही मालदीव अब चीन की गुलामी पर उतर चुका है, मगर भारत का सबसे अच्छा पड़ोसी चीन का गुलाम बन जाए और अपना दुश्मन बन जाए, ये बात प्रधानमंत्री मोदी को जरा भी रास नहीं आई है। और यही वजह है कि मोदी सरकार 3.0 में मालदीव और भारत के बेपटरी हुए रिश्ते को पटरी पर लाने की कवायद एक बार फिर से तेज कर दी गई है। और इसकी पहली बानगी तब दिखी जब प्रधानमंत्री मोदी ने अपने शपथ ग्रहण समारोह में मालदीव के राष्ट्रपति mohamed muizzu को खास मेहमान के तौर पर बुलाया और अब तो प्रधानमंत्री ने बकरीद पर उन्हें बधाई संदेश भी भेज दिया है। दरअसल आपको याद होगा कि पिछले साल मालदीव ने मुइज्जू की सरकार बनी थी और मुइज्जू को चीन समर्थक माना जाता है और सरकार में आते ही मुइज्जू ने भारत विरोधी कई कदम उठाए, एक नहीं दो नहीं कई ऐसे कदम जिसकी वजह से रिश्ते जो दोनों देश के बीच थे वो खराब होते चले गए। मालदीव से भारतीय सेना की वापसी और प्रधानमंत्री मोदी के लक्षद्वीप दौरे पर टिप्पणी, ये कुछ ऐसे उदाहरण हैं जिसकी वजह से दोनों देशों के रिश्ते बिगड़ गए। मालदीव इससे पहले भारत का अच्छा पड़ोसी रहा है। मुइज्जू के बहाने चीन मालदीव को भारत से दूर करना चाहता है, चीन की यही मंशा है और यही वजह है कि वो लगातार मुइज्जू पर डोरे डाल रहा है, यानी अपने पक्ष में लेने की कोशिश कर रहा है। अब मुइज्जू भी चीन के प्रभाव में आकर भारत के साथ अपने रिश्तों को ताक पर रख रहे हैं, मगर मुइज्जू ये नहीं समझ रहे हैं कि आखिर चीन उन पर ये डोरे डाल क्यों रहा है। मालदीव के बहाने हिंद महासागर में दरअसल चीन जो है वो अपना दबदबा बनाना चाहता है, ये उसकी रणनीति है और चीन की रणनीति हमेशा से भारत को घेरने की रही है। हिंद महासागर में दबदबा बनाने के लिए चीन तमाम तरह के तिकड़म अपना रहा है। पहले उसने श्रीलंका को कर्ज देकर डुबोया, फिर उसका इस्तेमाल कर अपना जासूसी जहाज श्रीलंका के तट पर खड़ा किया और चीन की ये चाल भी भारत को घेरने के लिए ही थी। अब श्रीलंका की आर्थिक स्थिति जो है वो बहुत ज्यादा खराब हो चुकी है और अब भारत को घेरने के लिए चीन मालदीव का इस्तेमाल कर रहा है। हालांकि मालदीव भी इस बात को नहीं समझ रहा है और चीन के झांसे में लगातार आता दिख रहा है। हाल ही में चीन ने मालदीव के तट पर अपना जासूसी जहाज जो है वो खड़ा कर दिया था, जिसके बाद खूब बवाल मचा था। हालांकि चीन ने उसके पीछे तर्क ये दिया कि उसका ये जहाज जो है वहां दरअसल रिसर्च के लिए आया है। अब ये समझिए कि आखिर प्रधानमंत्री मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री की शपथ लेने के बाद ये मालदीव को इतनी तरजीह क्यों दे रहे हैं। pm modi चीन की हर चाल को समझ रहे हैं। वो जानते हैं कि चीन की साजिश को तभी नाकाम किया जा सकता है जब पड़ोसी देशों से उनके रिश्ते अच्छे रहें और इसलिए मालदीव के तनावपूर्ण रिश्तों के बाद भी उन्होंने बड़ा दिल दिखाया और मालदीव के राष्ट्रपति को अपने तीसरे शपथ ग्रहण में विशेष आमंत्रण भी भेजा। मुइज्जू भी आए और भारत से बेपटरी हुए रिश्ते को पटरी पर लाने की कोशिश की।
और अब प्रधानमंत्री मोदी ने उन्हें बकरीद की बधाई दी है। pm modi की इस रणनीति से ये साफ समझा जा सकता है कि वो अपने पड़ोसी देश से अच्छे रिश्ते चाहते हैं और पड़ोसी देश के बहाने pm modi चीन की तमाम तरह की साजिशों को नाकाम करना चाहते हैं। इस खबर को लेकर आपकी राय क्या है, आप हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं।